नवस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चेर पर चेत दोस्तों पस्थित हूँ आप सभी की सेवा में बेहद ही महतों पून जहनकारी को लेकर के जीहाँ आज आए हम सभी जानते हैं छेहरे को खुबसूरत हैं कि उसका चेहरा जो है वो वो बेहद ही चमकिला और खुबसूरत हो यानि कि चेहरे पे रोनाखो तो आए जानते हैं दो दिनों में चेहरे को गोरा करने के सबसे बेश्ट दस घरेलू उपायों के बारे में जिहां आप किसी भी गोरा करने वाली क्रीम के बारे में भूल जाएंगे इसको अगर आपने प्रयोग कर लिया तो गोरेपन में कमी आने के कई कारण हो सकते हैं जैसे कड़ी सुरज की धूप प्रदूशन जाईया या फिर चेहरे पर दाग धब्बे इत्यादी बाजार में मिलने वाले स्कीन केर प्रोडक्ट समवेदन शील त्वचा के लिए बड़े ही हानी कारक मा जाते हैं बहतर है कि आप घर में रखी प्राकृतिक चीजों का ही प्रयोग करें क्योंकि इन से किसी भी प्रकार का साइड इफेक्ट नहीं होता है कोई यानि कि आपको हानी नहीं होती है निखार पाने के लिए महंगी से महंगी क्रीम लोशन का इस्तेमाल करना बंद कर दी सबसे पहले तो बेकिंग सोडा लेकिन इसका इस्तेमाल फेस पे ना करें तो ही बेहतर होता है इसको जैसे की पैरों के सबसे नीचे की स्कीन होती है और उस पे बहुत ज़्यादा डर्ष्ट जमा हो जाए खास करके इस सर्दियों में होता है तभी इस्तेमाल करना चाहिए नहीं तो सोडा का इस्तेमाल जल्दी नहीं करना चाहिए आपको बेकिंग सोडा और पानी मिला करके पेश्ट बनाना चाहिए सबसे पहले इसे आप चेहरे पर अगर मिट्टी विट्टी वाला काम किया है आपने तो लगाईए और कुछ मिनट के बाद धोलीजिए यानि कि त जब फेस पर सुख जाए तब आपको धोना है आप खुद बख़ोद इसका लाव देख सकेंगे गुलाब जल्द यहां आपके चेहरे को टोन करके पोशन पहुचाएगा रोज वाटर को मिल्क के साथ लगाईए अच्छा होगा कि आप इसे रात को सूने से पहले चेहरे प बीज को रात भर दूद में भिंगो करके रख दें फिर सुबह इसमें हल्दी और केसर के कुछ धागे डाल करके पेश्ट बनाएं इसे चेहरे पर 15 मिनर तक लगा करके रहने दें कुछी दिनों में आपका चेहरा गोरा बन जाएगा आम का छिलका थोड़े से आम के छिलको को दूद के साथ पीस करके पेश्ट बना लीजिए फिर इसे चेहरे और गर्दन पर 15 मिनर तक लगाने के बाद पानी से धो लीजिए इससे संटैन मिट जाएगा और चेहरा गोरा हो जाएगा शेहद जिहां शेहद की कुछ एक बुंदों को निम्भू और थोड़े से दही के साथ मिक्स करके चेहरे पर लगाईए 15 मिनट के बाद इसे साफ कर लीजिए इससे चेहरा गोरा बनेगा और गंदगी भी साफ होगी शकर से स्क्रब करें जहां शकर को निम्भू के रस के साथ मिक्स करें और हलके हाथों से चेहरे पर रगणें इससे डेडी स्किन हटेग और गंदगी बाहर निकलेगी नारियल पानी जिहां दिन में दो बार चेहरे पर नारियल पानी लगाएं इससे दाग धब्बे जाईयां दूर होती हैं त्वचा में गोरा पनाता है पानी का ज्यादा सेवन करें पानी शरीर से गंदगी को बाहर निकालता है और चेहरे को टा क्रितिक गुलु आएगा और चेहरा गोरा लगने लगेगा गोरा दिखलने लगेगा जीहां आपको डाइट पर भी ध्यान देना चाहिए और भरपूर महात्रा में पानी भी पीना चाहिए तो ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए अगले एपिसोड में आप सभी के एक और बेहद ही महतोपून जहानकारी को ले करके तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों